जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel DREAMACHIEVERACADMY पे। एक और आपकी न्यू अपडेट आई हुई है जो कि Ptbds से आई हुई है, पंडित भगवत दयाल यूनिवर्सिटी है जो आपकी रोहतक में साइंस यूनिवर्सिटी है, हेल्थ साइंस यूनिवर्सिटी, वहाँ से आपकी iti बेस बच्चों के लिए भर्ती आई हुई है। जो अप्रेंटिस करना चाहते हैं वो अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात की जाए तो जो आपकी लास्ट डेट इसमें रहेगी फॉर्म की वो 11 फरवरी रहने वाली है आपकी। तो 11 फरवरी से पहले पहले बच्चे अपना जाके अप्लाई करें। ये आपकी जो लिंक दिया हुआ है वो मैं पीडीएफ में भी आपको दे दूंगा और इसकी पीडीएफ भी डाल दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ये देख लेते हैं हम इसमें कौन-कौन सी आपकी वैकेंसी आपकी आई हुई है। अब हम स्टार्ट करते हैं कि कौन-कौन सी आपकी वैकेंसी है। जैसे हमने देख लिया 11 तो आपकी फरवरी है, लास्ट डेट रहेगी। और ये टाइमिंग का भी खास कर याद रखें कि बच्चे टाइमिंग को नहीं देखते हैं। सी ओ पी ए की है आपकी सबसे पहले वैकेंसी, कंप्यूटर ऑपरेटर की वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी आपकी 17 वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें जनरल कैटेगरी की 11, ये जी सी है जनरल कैटेगरी के लिए है, एस सी कैटेगरी की 3 है, बी सी ए की 2 है, बी सी बी की 1 वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो iti होनी चाहिए कंसर्न ट्रेड में, जैसे आपको कंप्यूटर ऑपरेटर की iti की होनी चाहिए, फील्ड आपकी कंप्यूटर ऑपरेटर होनी चाहिए। तो ये क्वालिफिकेशन का याद रखें, खासकर ध्यान रखें कि कंप्यूटर ऑपरेटर की आपकी है तो क्वालिफिकेशन वही रहेगी। नेक्स्ट बात करते हैं स्टेनो इंग्लिश की। तो स्टेनो इंग्लिश में आपकी 13 टोटल पोस्ट हैं, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए आपकी 8 पोस्ट रहने वाली हैं, एससी के लिए 2, बीसी के लिए 1, बीसी के लिए भी 2। और वही है आपका स्टेनो इंग्लिश होनी चाहिए iti में ट्रेड। कारपेंटर की 2 वैकेंसी हैं जनरल कैटेगरी के दोनों, और वो पेंटर की हैं आपकी 3 वैकेंसी हैं, वो भी जनरल कैटेगरी की हैं। इलेक्ट्रीशियन की हैं फिर आपकी 5 वैकेंसी है, जिसमें जनरल कैटेगरी की 4 हैं, एससी कैटेगरी की 1 है। एमएलटी है फिजियोथेरेपिस्ट की, जिसमें जनरल कैटेगरी की 6 वैकेंसी है, एससी की 2 है, बीसी की, बीसीए की 1 है और बीसीबी की भी 1 है। टोटल 10 वैकेंसी आपकी इसमें रहने वाली है। इसके बाद वेल्डर की बात करें तो वेल्डर में आपकी टोटल है जो 3 वैकेंसी है, दो तीनों जनरल कैटेगरी के लिए है। एचएसआई की है, हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर की, उसमें टोटल 5 हैं, जिसमें से जनरल कैटेगरी की 4 हैं और एससी कैटेगरी की 1 है। एक है आपका रेफ्रिजरेटर एंड एसी के लिए 6 हैं, जनरल कैटेगरी की 4, एससी की 1, बीसीए की 1 रहने वाली। इसके बाद टेलर की है, जिनमें टेलर में आपका 5 वैकेंसी है टोटल, जनरल कैटेगरी की 4, एससी की 1 रहने वाली है। इसके बाद है आपका इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स, तो उसमें छः वैकेंसी टोटल आपकी जनरल कैटेगरी की चार है, एससी कैटेगरी की एक है, बीसीए की भी एक रहने वाली है। फीटर की बात करें तो फीटर में भी आपकी एक वैकेंसी है जो जनरल कैटेगरी की है। और ये लिखा हुआ है वैकेंसी है जो आपकी वो इंक्रीज या डिक्रीज कर दी जा सकती हैं, तो जैसे ही इनको ज़रूरत है तो उतनी ही लेंगे, अगर उनको घटा बढ़ा अपने हिसाब से सकते हैं ये। तो ये आपकी एक प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है आपकी। इसके बारे में एक बार देख लेना क्या कुछ रहने वाला है। और ITI सॉरी अप्रेंटिस है जिसमें आपकी ITI की, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी ये रोहतक से आई हुई है, Ptbds से, PANDIT BHAGWAT DAYAL SHARMA UNIVERSITY है आपकी रोहतक के अंदर, वहाँ से आई हुई है। ग्यारह तारीख आपकी लास्ट डेट रहने वाली है, इससे पहले पहले जाके अपना फॉर्म को भरें। और हर लेटेस्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल DREAMACHIVERACADMY।